तो बच्चों कैसे हैं आप सब? बहुत बहुत स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में। आज का ये वीडियो क्लास ट्वेल्थ के बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा खास होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं बच्चों क्लास ट्वेल्थ का जो आपका sociology सब्जेक्ट है, हिंदी में बोले तो जो आपका समाजशास्त्र विषय है, जिसका कि कल आपका मिड टर्म का एग्जाम होने वाला है, तो उसके लिए एक इंपॉर्टेंट सैम्पल क्वेश्चन पेपर इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं। और बेसिकली sociology का ये वाला sample paper हम लोग कर ही रहे थे, ये हमारे इस sample paper का part 2 वाला वीडियो होने वाला है, जिसके अंदर जो क्वेश्चंस हमने part 1 में डिस्कस नहीं किए थे वो क्वेश्चंस हम लोग इस पार्ट में डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। अगर अभी तक आपने part 1 का वीडियो नहीं देखा है तो उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां पर क्लिक करके part 1 का वीडियो जरूर देख लीजिएगा। अगर आपने part 1 का वीडियो देख लिया है तो इस वीडियो को यानी इस पार्ट के वीडियो को जरूर देखिएगा, क्योंकि जो भी क्वेश्चंस आज हम डिस्कस करने वाले हैं इस sample paper के अंदर, इसमें से बहुत सारे क्वेश्चंस आपके कल के पेपर में डिट्टो रिपीट होकर के आ सकते हैं। जी हाँ बच्चों, ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन हैं जो सेम टू सेम आपके पेपर में छप सकते हैं, इसकी बहुत ज़्यादा संभावना है, पॉसिबिलिटी है, ठीक है। तो पूरा वीडियो को जरूर देखिएगा। और अगर आप चाहते हैं कि हम इसी प्रकार की वीडियोस आपके लिए लेकर के आते रहें तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा। जितना ज़्यादा वीडियो को आप लाइक करते हैं उतना ज़्यादा हमारा मोटिवेशन बढ़ता है और वीडियोस को बनाने के लिए, ठीक है। और आज मैं आपको इस वीडियो पे लाइक का एक टारगेट देता हूँ, देखता हूँ कि क्या आप सभी बच्चे इस लाइक के टारगेट को कंप्लीट कर पाते हैं कि नहीं कर पाते हैं। वो है हमारा यहाँ पर 501 लाइक का टारगेट, ठीक है। तो सभी बच्चे लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि आपका एक एक लाइक हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है इसी तरह की वीडियोस को बनाने के लिए, ठीक है। चलिए हम अपने वीडियो को शुरू करते हैं। तो क्लास ट्वेल्थ है हमारा, सब्जेक्ट है sociology, जिसका सब्जेक्ट कोड रहेगा आपका ज़ीरो थर्टी नाइन। और sociology का जो कल आपका पेपर होगा वो तीन घंटे का होगा। अधिकतम अंक जो रहने वाले हैं वो अस्सी रहने वाले हैं, ठीक है, यानी कि अस्सी नंबर का आपका पेपर आएगा बच्चों। नीचे चले तो यहाँ पर आपको सामान्य निर्देश दिया गया है, इसको थोड़ा ध्यान से समझ लीजिए। अगर आप सामान्य निर्देश को ध्यान से समझ लेते हैं तो पेपर का क्या पैटर्न रहने वाला है उसका एक मोटा-मोटा आइडिया आपको लग जाएगा। तो यहाँ पर देखिए सामान्य निर्देश में बताया गया है कि प्रश्न पत्र में चार खंड आपके होने वाले हैं, यानी कि आपका पेपर चार खंडों में विभाजित होगा, ठीक है, जो कि आपका कुछ इस तरह से रहेगा, section A, section B, section C और डी करके, ठीक है। टोटल चार सेक्शंस होने वाले हैं। आगे देखिए यहाँ पर बताया गया है कुल जो प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे sociology के पेपर में वो पैंतीस पूछे जाएंगे, यानी थर्टी फाइव क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे और सभी प्रश्न अनिवार्य है, ठीक है। जो आपका खंड ए रहेगा यानी सेक्शन ए रहेगा उसके अंदर क्वेश्चन नंबर एक से लेकर के सोलह तक क्वेश्चंस होंगे, जो कि एमसीक्यू प्रकार के होंगे, यानी कि एमसीक्यू टाइप के क्वेश्चन यहाँ पर आपसे पूछे जाएंगे, ठीक है। और प्रश्न के अनुसार एक उत्तर हो सकता है। जाहिर सी बात है एमसीक्यू क्वेश्चन में आपने देखा ही होगा, एक क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, चार ऑप्शन दे दिया जाता है, उसमें से जो भी सही आंसर होता है आपको सिलेक्ट करके लिखना होता है, ठीक है। उसके आगे देखिए बताया गया है जो आपका सेक्शन बी रहेगा कल के पेपर के अंदर, उसमें आपका क्वेश्चन नंबर सत्रह से लेकर के पच्चीस तक क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जो कि लघु उत्तरीय प्रकार के प्रश्न होने वाले हैं और दो दो नंबर के ये क्वेश्चन होंगे, यानी टू मार्क्स के। इनका आंसर आपको तीस शब्दों में देना है, इससे अधिक नहीं होना चाहिए। थर्टी वर्ड्स की यहाँ पर लिमिट लगाई गई है, ठीक है।
इसके आगे चलते हैं तो जो हमारा सेक्शन नंबर सी रहेगा यानी खंड सी रहेगा, इसके अंदर क्वेश्चन नंबर 26 से लेकर के 32 तक क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे और ये लघु उत्तरीय प्रकार के प्रश्न होने वाले हैं, ठीक है, जो कि चार चार नंबर के क्वेश्चन होंगे और इनका आंसर आपको 80 शब्दों में देना है, इससे अधिक नहीं होना चाहिए। 80 वर्ड्स की वर्ड लिमिट यहाँ पर लगाई गई है, ठीक है। और जो आपका लास्ट वाला सेक्शन रहेगा यानी सेक्शन नंबर जो डी रहेगा, उसके अंदर क्वेश्चन नंबर 33 से लेकर के 35 तक क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे और ये दीर्घ उत्तरीय प्रकार के प्रश्न रहने वाले हैं, ठीक है, जो कि छः छः नंबर के रहेंगे, ठीक है। और इनका आंसर आपको 200 शब्दों से अधिक में नहीं देना है, यानी कि 200 वर्ड्स की यहाँ पर वर्ड लिमिट लगाई गई है, ठीक है। और जो हमारा तैंतीसवां क्वेश्चन होगा, यहाँ पर बताया गया है प्रश्न संख्या जो 33 है उसका उत्तर दिए गए ग्राफिक्स की सहायता से आपको देना है, ठीक है। तो ये भी हम लोग दे दे देंगे। बेसिकली यहाँ पर आपको ना एक इस तरह से टेबल दे देगा, ठीक है, जिसके अंदर कुछ डेटा होगा, उसको आपको स्टडी करना होगा, उसके बेसिस पर जो क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे उसका आंसर आपको देना होगा, ठीक है बच्चों। और यही चीज़ें इंग्लिश मीडियम में आपका जनरल इंस्ट्रक्शंस करके आता है। अगर आप इसको इंग्लिश मीडियम में सेपरेटली रीड करना चाहते हैं तो वीडियो को पॉज करके रीड कर सकते हैं। वैसे मैंने बाइलिंगुअल हिंदी और इंग्लिश दोनों में आपको समझा दिया। और ये जो सैम्पल पेपर मैं आपको समझाने वाला हूँ, कराने वाला हूँ, ये हिंदी मीडियम में भी होगा और इंग्लिश मीडियम में भी होगा, तो दोनों ही मीडियम के बच्चे जो है वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, ठीक है। चलिए यहाँ पर आप देख सकते हैं इंग्लिश मीडियम में आपका पूरा का पूरा ये दिया गया है जनरल इंस्ट्रक्शंस, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें रहीं जो कल आपका एग्ज़ाम होने वाला है ना, यानी कि 26 सितंबर 2024 को जो आपका sociology का एग्ज़ाम होने वाला है उससे संबंधित ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें रही। आशा करता हूँ कि ये सारी चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी। चलिए हम अपने वीडियो को शुरू करते हैं और जो क्वेश्चंस हमने पार्ट वन में डिस्कस नहीं किए थे उन क्वेश्चंस को देखते हैं और देखते हैं कि कैसे उनका आंसर हम लिख सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं बच्चों। हम लोग आ गए हैं सेक्शन सी के अंदर, जिसको हिंदी में आप खंड ग भी बोलते हैं। और यहाँ पर क्वेश्चन देखिए क्या पूछा जा रहा है कि सूचना के अधिकार को स्पष्ट कीजिए, ठीक है। इंग्लिश मीडियम में इस तरह से रहेगा, explain the right to information, ठीक है। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चों, बड़े ध्यान से समझिएगा इस क्वेश्चन को, ठीक है। मैं यहाँ पर लिख भी देता हूँ, most most important question, paper में आने की संभावना बहुत ज़्यादा इस क्वेश्चन की, ठीक है। सूचना का अधिकार, देखिए जब भी आपको कोई बोले कि सूचना का अधिकार, तो अपने दिमाग में एक साल याद रखिएगा 2005, ठीक है। जब भी मेरे से कोई बोलता है ना कि सूचना का अधिकार, तो खटाक से मेरे दिमाग में आ जाता है 2005, ठीक है। ये राइट टू इन्फॉर्मेशन, आपने आरटीआई का नाम सुना होगा, तो ये उसी बारे में बात कर रहा है, ठीक है। इसमें क्या होता है ना कि अगर आपको किसी भी चीज़ की सूचना सरकार से चाहिए या किसी अथॉरिटी से चाहिए जो कि सरकार के अंतर्गत आती है, तो आप सूचना ले सकते हैं। और ये अधिकार हमें मिला था 2005 के अंदर। फॉर एग्जाम्पल, आपके घर के पास में एक रोड बन रहा है, ठीक है, एक नया सा रोड बन रहा है, ठीक है, एकदम चकाचक रोड है ये। आपको ये जानना है कि ये जो रोड बन रहा है मेरे घर के पास में, इसको बनाने में टोटल खर्चा कितना आया है, ठीक है। तो आप क्या करेंगे, ऑनलाइन जाएंगे और वहाँ पर गूगल पे टाइप करेंगे आरटीआई, ठीक है। जैसे ही आप आरटीआई यहाँ पर सर्च करेंगे, वैसे यहाँ पर आपके सामने एक पेज आ जाएगा, उस पर जा कर के आप यहाँ पर पूछ सकते हैं। जो भी संबंधित यहाँ पर अथॉरिटी होगा ना, उससे पूछ सकते हैं आप, ठीक है। मैंने भी आरटीआई फाइल कर रखा है, जैसे कि आ, मेरा क्या था कि एक मार्कशीट नहीं आया था क्लास ट्वेल्थ में ना, मैंने टूरिज़्म सब्जेक्ट लिया था और मतलब क्लास नाइन से ही चालू हो गया था टूरिज़्म सब्जेक्ट और तीन चार साल तक हमने पढ़ा था, तो उसके लिए एक अलग से मार्कशीट मिलती है, ठीक है, कि आपने टूरिज़्म पढ़ा है करके, ट्रैवल एंड टूरिज़्म, तो उसका मुझे मिला नहीं था, तो मैंने आरटीआई फाइल किया था। सीधा सीबीएसई को मैंने यहाँ पर पूछा था कि बताइए मेरा मार्कशीट कहाँ है, ठीक है। तो लगभग लगभग तीस दिन के अंदर अंदर मेरा रिप्लाई भी आ गया था सीबीएसई की तरफ से, ठीक है। तो कोई भी आपको जानकारी चाहिए होती है सरकार से किसी भी चीज़ को लेकर के, चाहे राशन से संबंधित हो, किसी स्कीम से संबंधित हो, ठीक है, आप जो है आरटीआई फाइल करके जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। इसी को कहते हैं सूचना का अधिकार 2005, ठीक है, राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट 2005, ठीक है। बाकी आप यहाँ लिखा हुआ भी देख सकते हैं कि सूचना का अधिकार अधिनियम भारतीय संसद द्वारा 2005 में लागू किया गया। यह एक ऐसा कानून है जिसके तहत भारतीयों को सरकारी अभिलेखों तक पहुंचने का अधिकार देता है, ठीक है। और कोई भी व्यक्ति किसी भी सार्वजनिक प्राधिकरण से, यानी कि कोई भी पब्लिक अथॉरिटी जो है उससे सूचना के लिए अनुरोध कर सकता है इस अधिकार के तहत, ठीक है। और उस प्राधिकरण यानी वो जो अथॉरिटी है उससे यह आशा की जाती है कि वह शीघ्रता से तीस दिनों के अंदर मांगी गई सूचना का उत्तर दे, ठीक है। यानी कि जो भी यहाँ पर इंफॉर्मेशन मांगा जा रहा है किसी भी नागरिक के द्वारा, किसी भी सिटीजन के द्वारा, तो उसका जो रिप्लाई है वो अथॉरिटी तीस दिन के अंदर अंदर दे दे। और अथॉरिटी रिप्लाई कर भी देती है, मैंने देखा है, मैंने खुद आरटीआई फाइल कर रखा है, आपको मैंने बताया ही, ठीक है। चलिए सेम यही क्वेश्चन इंग्लिश मीडियम में इस तरह से रहेगा कि explain the right to information, ठीक है। तो आंसर आपको कुछ इस प्रकार से लिखते हुए चलना है, ये आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं। The right to information act was enacted by the Indian Parliament in 2005. Uh, it is a law that gives Indians the right to access government records and any person can request information from any public authority. The authority is expected to respond uh, promptly within 30 days to the information requested, ठीक है। तो इस तरह से इंग्लिश मीडियम में आपको लिखना है। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर सत्ताईसवां क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, ये भी क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि थॉमस रॉबर्ट माल्थस के जनसंख्या वृद्धि सिद्धांत को स्पष्ट कीजिए, ठीक है। इनका जो जनसंख्या वृद्धि सिद्धांत वाला क्वेश्चन है ये अक्सर पेपर में आ जाता है बच्चों, ठीक है। और देखिए जब मैं बोलता हूँ आ जाता है तो इसका मतलब आ जाता है, इसकी बहुत ज़्यादा संभावना होती है, क्योंकि जो मेरा टीचिंग का एक्सपीरियंस है लगभग सात सालों का मेरा टीचिंग का एक्सपीरियंस है, पिछले सात साल से मैं पढ़ा रहा हूँ लगातार, और जो सैम्पल पेपर बनाने का एक्सपीरियंस है वो तीन साल का है मेरे पास, ठीक है। तो तीन साल का जो एक्सपीरियंस है सैम्पल पेपर डिज़ाइन करने का, उसके बिहाफ पे मैं आपको बता रहा हूँ, उसके बेस पर बता रहा हूँ कि जो क्वेश्चंस मैं यहाँ पर इस तरह से हाईलाइट कर रहा हूँ ना कि हाँ ये क्वेश्चन आ सकता है, मतलब आने की पूरी पूरी संभावना है, ठीक है। तो बिल्कुल भी हल्के में मत लीजिएगा, खासकर कुछ सब्जेक्ट जैसे यहाँ पर आपका पॉलिटिकल साइंस हो गया, फिजिकल एजुकेशन हो गया एंड आपका sociology हो गया, इसमें तो जो बोला जाता है लगभग वही आ जाता है। खैर तो क्वेश्चन पे आते हैं। यहाँ पर सिंपल सा क्वेश्चन ये पूछा था कि जो हमारा यहाँ पर माल्थस जी थे, थॉमस रॉबर्ट माल्थस जी, उनके जनसंख्या वृद्धि के सिद्धांत को स्पष्ट करना है आपको, ठीक है। जो पॉपुलेशन ग्रोथ थ्योरी है माल्थस जी का, उसके बारे में हमें बताना है। तो देखिए इनके हिसाब से कहना है इनका, पहले तो इनका जीवनी देख लीजिए कि जीवनी मतलब ये कब पैदा हुए थे और कब इनका मृत्यु हुआ था। तो सत्रह सौ छियासठ में यानी सेवेंटी सिक्सटी सिक्स में इनका बर्थ हुआ था, पैदा हुए थे ये, और अट्ठारह सौ चौंतीस में इनका निधन हो गया था, ये एक्सपायर हो गए थे, ठीक है। आगे देखिए इनके जनसंख्या वृद्धि सिद्धांत के बारे में बताया गया है कि जनसंख्या ज्यामितिक अनुपात से बढ़ती है, जैसे दो, चार, आठ, सोलह और बत्तीस, जबकि जो खाद्य उत्पादन है यानी खाने वाली चीज़ें, अनाज वगैरह, उसकी वृद्धि गणितीय रूप से होती है, जैसे दो बढ़ा फिर चार, छः, आठ, दस, यानी कि खाना बहुत धीरे धीरे बढ़ रहा है। हमारा जो धरती पर हम लोग अनाज उगाते हैं वो एकदम धीरे धीरे बढ़ रहा है, लेकिन जो जनसंख्या बढ़ रही है वो दो बढ़ी, फिर चार बढ़ी, फिर आठ, फिर सोलह, फिर बत्तीस, एकदम जो है वो ज्यामितीय अनुपात से बढ़ने लग गई है, जिसके कारण से क्या होता है कि जनसंख्या व खाद्य सामग्री में असंतुलन पैदा होता है। और आज के टाइम पे हम ये चीज़ें देख भी रहे हैं कि जनसंख्या देखिए कितनी तेज़ी से धरती पर बढ़ रही है, इस कारण से लाखों करोड़ों लोगों को कई बार रात को, कई बार दिन को भूखे सोना पड़ता है, खाना ही नहीं है उतना, जनसंख्या इतनी तेज़ी से बढ़ती जा रही है, है कि नहीं। भारत में स्थिति तो फिर भी ठीक है, लेकिन अन्य देशों से अगर आप तुलना करेंगे भारत की, तो अन्य देशों में तो स्थिति बद से बदतर होती चली जा रही है, ठीक है। और समृद्धि बढ़ाने के लिए जनसंख्या वृद्धि को नियंत्रण या नियंत्रित किया जाए, ठीक है। अगर समृद्धि बढ़ाना है कि भैया जितना खाना है, जितना संसाधन है, उतने हिसाब से इंसान होने चाहिए, तो एकदम बैलेंस होकर के चलेगा। ये चीज़ बढ़ाना है तो जनसंख्या जो है उसको कंट्रोल करना पड़ेगा, यानी कि संसाधन जितने हैं उतने ही अगर इंसान रहे या थोड़े बहुत ज़्यादा रहे तो चलेगा, लेकिन संसाधन के डबल ट्रिपल इंसान हो जाएंगे धरती पर तो दिक्कत वाली बात है, ठीक है बच्चों। चलिए, तो ये था आपका थॉमस रॉबर्ट माल्थस के जनसंख्या वृद्धि का सिद्धांत। आशा करता हूँ कि आपको स्पष्ट हो गया होगा, मतलब कि आपको समझ में आ गया होगा। चलिए, मैं क्या बोलने लग गया, एकदम हिंदी का टीचर बन गया, एकदम से स्पष्ट हो गया होगा। खैर अभी हिंदी का भी एग्जाम आएगा तब हिंदी का भी टीचर बन जाएंगे, ऑलराउंडर है हम बिल्कुल। आज आपको sociology पढ़ा रहे हैं, फिर पॉलिटिकल, फिर इंग्लिश पढ़ाएंगे, फिर आपको अदर सब्जेक्ट, मतलब सभी सब्जेक्ट पढ़ा देते हैं। ऑलराउंडर सर, एनसीईआरटी वाले सर जो आपसे एक साल सीनियर बच्चे हैं ना, जो अभी पास आउट हो चुके हैं कॉलेज में है फर्स्ट ईयर में, ठीक है, तो वो तो मुझे एनसीईआरटी वाले सर बोला करते थे कि आ गए एनसीईआरटी वाले सर, क्योंकि जो भी डेट्स वगैरह होती हैं, जो भी इस तरह से इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं, मैं डायरेक्ट एनसीईआरटी बुक खोलता था और वहाँ से दिखा देता था, क्योंकि अदर जगह पे रॉन्ग इन्फॉर्मेशन मिल सकती थी, इसलिए सीधा बुक खोलो और सीधा दिखा दो, है कि नहीं। चलिए, सेम यही क्वेश्चन इंग्लिश मीडियम में इस तरह से रहेगा कि explain the population growth theory of Thomas Robert Malthus, ठीक है, और आंसर आपको कुछ इस प्रकार से लिखना है बच्चों, ये आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर अट्ठाईसवां क्वेश्चन क्या है कि अस्पृश्यता से आप क्या समझते हैं। इसका इंग्लिश मीडियम में देख लीजिए क्वेश्चन क्या रहेगा हमारा कि what do you understand by untouchability, ठीक है, आपने सुना होगा अनटचेबिलिटी या फिर अस्पृश्यता, अरे छुआछूत तो सुना ही होगा।
वही होता है आपका अस्पृश्यता। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ भी है अस्पृश्यता, आम बोलचाल में इसे छुआछूत कहा जाता है, ठीक है। जैसे पुराने ज़माने के फिल्मों में आप देखेंगे तो ऐसा दिखाया जाता है, अरे तुम तो नीची जाति का है, तुम भैया मेरे साथ तुम छू लेंगे तुमको तो हमको गंगा में नहाना पड़ेगा, है कि नहीं, तो तुम हमसे दूर होकर के चलो, हम तुमको देख लेंगे तो हमको स्नान करना पड़ेगा, ठीक है। तो पुरानी फिल्मों में, पुराने ज़माने में अक्सर ये हुआ करता था छुआछूत वाला समस्या, ठीक है। धार्मिक एवं कर्मकांडीय दृष्टि से शुद्धता व अशुद्धता के पैमाने पर सबसे नीची माने जाने वाली जातियों के विरुद्ध अत्यंत कठोर सामाजिक दंडों का विधान किया जाता है, इसे अस्पृश्यता कहते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पर थोड़ा सा किताबी लैंग्वेज में आपको समझाया है कि धार्मिक और कर्मकांडीय, ठीक है, यानी कि ये धर्म की बात कर रहा है और ये यहाँ पर कर्म की बात कर रहा है, जो हम काम करते हैं अपना, उसकी दृष्टि से देखा जाए तो शुद्धता और अशुद्धता के पैमाने पर सबसे नीची माने जाने वाली जो जातियां हैं उसके विरुद्ध अत्यंत कठोर सामाजिक दंडों का विधान किया गया था। यानी कि जो नीची जातियां हुआ करती थी ना, उनके लिए बहुत ज़्यादा कठोर विधान थे एक तरह से, मतलब कि ऐसा समझ सकते हैं कि नियम कायदे कानून जो थे उनके लिए बहुत ज़्यादा कठोर थे कि जैसे पुराने ज़माने में नहीं होता था कि एक जो कुआं है वहाँ से वो नीची जाति के लोग पानी वगैरह नहीं पी सकते, उनको अगर पानी भर के लाना है तो गांव से बाहर उनके लिए अलग से कुआं खोदा जाता था, जाओ वहाँ से भर के लाओ, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हमें देखने को मिलती थी। तो अस्पृश्यता से संबंधित यानी छुआछूत से संबंधित ये सारी चीज़ें यहाँ पर बताई गई है। अस्पृश्यता शब्द का प्रयोग ऐसे लोगों के लिए किया गया है जिन्हें अपवित्र, गंदा और अशुद्ध माना जाता था, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए क्लियरली बताया गया है, ऐसे लोगों का कुओं, मंदिरों और सार्वजनिक स्थलों पर प्रवेश भी निषेध होता था। मैंने आपको बताया ना, ऐसे जो लोग होते थे जो नीची जाति के होते थे, जिनको अपवित्र और गंदा माना जाता था, ठीक है, तो उनको क्या करते थे, उनको बोलते थे भैया तुम ये कुआं से पानी नहीं भर सकता है, ये मंदिर में नहीं आ सकता है तुम, ठीक है, और ये सार्वजनिक स्थलों पर जो है तुम नहीं आ सकता है क्योंकि तुम नीची जाति का है। सोचिए, ठीक है, यहाँ पर इनका पूरी तरह से प्रवेश निषेध होता था। आगे देखिए बताया गया है कि गांधी जी ने इन लोगों के लिए हरिजन शब्द का प्रयोग किया था, किंतु आजकल दलित शब्द का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। जो गांधी जी थे उन्होंने नीची जाति के जो लोग हुआ करते थे उनके लिए एक शब्द इस्तेमाल किया था हरिजन, ठीक है। जैसे जो दिव्यांग लोग होते हैं उनके लिए एक बहुत पॉपुलर शब्द है, आ, मतलब जो विकलांग लोग होते हैं उनके लिए एक बहुत पॉपुलर शब्द है दिव्यांग, ठीक है। यानी कि पहले विकलांग बोलते थे, विकलांग मतलब कि शरीर का कोई एक हिस्सा काम नहीं कर रहा है, और अब उनके लिए बोला जाता है कि ये दिव्यांग है, यानी कि इनका एक हिस्सा शरीर का बहुत ज़्यादा दिव्य है। तो कहाँ से कहाँ आ गया हमारा, है ना। तो उसी तरह से यहाँ पर जो नीची जाति के लोग होते थे जिनको जो है सो कि छुआछूत की तरह अछूत माना जाता था, तो उनके लिए गांधी जी एक शब्द प्रयोग करते थे हरिजन, और उनकी हरिजन पत्रिका भी आती थी, मैगजीन भी आती थी। लेकिन आजकल जो नीची जाति के लोग हैं उनके लिए दलित शब्द का प्रयोग किया जाता है बच्चों, ठीक है। दलित का शाब्दिक अर्थ है पैरों से कुचला हुआ, ठीक है। दलित का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? पैरों से कुचला हुआ। और भारतीय संविधान 1956 के अनुसार जाति अस्पृश्यता निषेध है, ठीक है।
यानी कि जातीय आधार पर अब आप छुआछूत नहीं कर सकते। हमारे भारतीय संविधान 1956 में ये चीज़ यहाँ पर प्रॉपर मेंशन की गई है। तभी तो जो नीची जाति के लोग हैं उनके लिए ऐसा कहा जाता है कि जब संविधान बना तो उनके लिए वरदान सिद्ध हुआ वो संविधान, क्योंकि संविधान, भारतीय संविधान को बनाने वाला जो मेन व्यक्ति था, जिनको मेरा हाथ जोड़ करके नमन है, वो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी थे, जो खुद जाति प्रथा का इतना ज़्यादा जो है मार झेले हुए थे। तो उनको पता था कि मुझे अपने लोगों को कैसे बचाना है, ठीक है। तो संविधान निर्माण में उन्होंने इन चीज़ों पर खासा ध्यान दिया। आगे देखिए बताया गया है कि महात्मा गांधी जी, डॉक्टर अंबेडकर और ज्योतिबा फुले ने अस्पृश्यता निवारण की दिशा में उल्लेखनीय कार्य किया था, ठीक है। कि इस तरह से अस्पृश्यता को ख़त्म किया जा सके, इससे लोगों को निकाला जा सके, इसका निवारण किया जा सके, तो इसके लिए उन्होंने बहुत बढ़ चढ़ करके कार्य किया था। आशा करता हूँ कि अस्पृश्यता यानी छुआछूत, जिसको आप कहते हैं इंग्लिश में अनटचेबिलिटी कहते हैं, क्या होता है, क्या इसका स्टोरी था, वो आपको सारा चीज़ समझ में आ गया होगा, ठीक है। सेम यही क्वेश्चन इंग्लिश मीडियम में इस तरह से रहेगा, ये आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं कि what do you understand by untouchability, और आंसर आपको कुछ इस प्रकार से लिखते हुए चलना है, ये आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं बच्चों, ठीक है। चलिए परफेक्ट परफेक्ट। अच्छा, इसी क्वेश्चन में आपको एक अथवा दे दिया है, एक चॉइस दे दिया है कि अगर आपको ऊपर वाला क्वेश्चन नहीं आता है तो नीचे वाला जो क्वेश्चन है इसको आप अटेंड कर सकते हैं। इसके अथवा में, इसके चॉइस में देखिए क्या क्वेश्चन है हमारा कि राष्ट्र की व्याख्या करना सरल है पर परिभाषित करना कठिन है, ऐसा क्यों है, ये आपको बताना है। जो राष्ट्र होता है हमारा, उसकी व्याख्या करना तो बहुत आसान है कि भैया हाँ ये हमारा राष्ट्र है करके, ठीक है, लेकिन उसको परिभाषित करना, उसको डिफाइन करना बहुत ज़्यादा कठिन होता है, तो इसके बारे में आपको बताना है ऐसा क्यों होता है। तो ऐसा इसलिए होता है क्योंकि राष्ट्र एक अनूठे किस्म का समुदाय होता है जिसका वर्णन तो आसान है पर इसे परिभाषित करना बहुत ज़्यादा कठिन होता है, ठीक है। तो एक स्पेशल टाइप का ना कम्युनिटी होता है एक राष्ट्र, जैसे भारत हमारा एक राष्ट्र है, ठीक है, तो एक स्पेशल कम्युनिटी है हमारा पूरा देश देखा जाए तो, ठीक है। तो राष्ट्र के रूप में तो आप इसको बता देंगे कि ये हमारा राष्ट्र है, देश है, लेकिन इसको एक्सप्लेन नहीं कर पाएंगे आप, है कि नहीं, ये बहुत ज़्यादा कठिन होता है, ठीक है। और हम ऐसे अनेक विशिष्ट राष्ट्रों का वर्णन कर सकते हैं जिनकी अपनी जैसे कि जिनकी स्थापना साझे धर्म, भाषा, नृजातीय इतिहास अथवा क्षेत्रीय संस्कृति जैसी साझी सांस्कृतिक, ऐतिहासिक और राजनीतिक संस्थाओं के आधार पर की गई है, ठीक है। और उदाहरण के लिए ऐसे बहुत से राष्ट्र हैं जिनकी अपनी एक साझा या सामान्य भाषा, धर्म, नृजाति आदि नहीं है, ठीक है। ऐसा हम बहुत सारे राष्ट्रों को देख सकते हैं, ठीक है। एंड आगे बताया गया है कि दूसरी ओर ऐसी अनेक भाषाएं, धर्म या नृजातीय हैं जो कई राष्ट्रों में पाई जाती हैं, लेकिन इससे यह निष्कर्ष नहीं निकलता कि यह सभी मिलकर एक एकीकृत राष्ट्र का निर्माण करते हैं। उदाहरण के लिए सभी अंग्रेजी भाषी लोग या सभी बौद्ध धर्मावलंबी जो है ना, धर्मावलंबी लोग, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पर बातें बताई गई है। सेम यही क्वेश्चन इंग्लिश मीडियम में इस तरह से रहेगा, ये आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। Why is it easy to explain a nation but difficult to define it, ठीक है। तो आंसर आपको कुछ इस प्रकार से लिखते हुए चलना है, ठीक है। ये आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं बच्चों। चलिए परफेक्ट। उनतीसवां क्वेश्चन देखिए बच्चों, यहाँ पर क्या पूछ रहा है हमसे कि पश्चिमीकरण किसे कहते हैं, व्हाट इज़ वेस्टर्नाइजेशन, ठीक है। आपने वेस्टर्न कंट्रीज़ का नाम सुना होगा, जैसे यूएसए हो गया आपका एक वेस्टर्न कंट्री है, ठीक है। फ्रांस हो गया आपका, जर्मनी हो गया, ठीक है, मतलब जर्मनी तो इधर आ जाएगा, ठीक है। तो इधर साइड से आपने जो वेस्टर्न कंट्रीज़ का नाम सुना होगा, उसी तरह से हमारा एक टर्म आता है वेस्टर्नाइजेशन, यानी कि पश्चिमीकरण, ठीक है। ये क्या होता है इसके बारे में समझिए। पश्चिमीकरण का मतलब उस पश्चिमी सांस्कृतिक प्रतिमान से है जिसमें जिसे भारतीयों के उस छोटे समूह ने अपनाया जो पहली पश्चिमी संस्कृति के संपर्क में आए हैं। इन्होंने पश्चिमी प्रतिमान चिंतन के प्रकारों, स्वरूपों एवं जीवन शैली को स्वीकार और समर्थन एवं विस्तार भी किया है, ठीक है। यह भारतीय समाज और संस्कृति में 150 सालों के ब्रिटिश शासन के परिणाम स्वरूप आए परिवर्तन है, ठीक है। तो एक तरह से इन्फ्लुएंस में आना आप कह सकते हैं कि हम जो है वेस्टर्नाइजेशन के इन्फ्लुएंस में आ गए, क्योंकि लगभग डेढ़ सौ सालों तक अंग्रेज़ों ने हम पे राज किया, डेढ़ सौ दो सौ सालों तक, तो वो भी पश्चिम के साइड से थे, ठीक है। तो वो कैसा कपड़ा पहनते हैं, कैसे रहते हैं, कैसा खाना खाते हैं, तो हम भी उसके इन्फ्लुएंस में आ गए। और आज के टाइम पे आप देखेंगे तो वेस्टर्नाइजेशन आपको all of the all of over the world में देखने को मिलेगा, यानी पूरे विश्व में देखने को मिलेगा, ठीक है। भारत में तो है ही, ठीक है। यही क्वेश्चन इंग्लिश मीडियम में इस तरह से रहेगा, व्हाट इज़ वेस्टर्नाइजेशन, आंसर आपको कुछ इस प्रकार से लिखना है बच्चों, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, तीसवा क्वेश्चन क्या है कि अल्पसंख्यकों को क्यों संवैधानिक संरक्षण दिया जाना चाहिए, ठीक है। इंग्लिश मीडियम में यही क्वेश्चन कुछ इस तरह से रहेगा कि why should minorities be given constitutional protection, ठीक है। तो आंसर देखिए इसका, अल्पसंख्यक का समाजशास्त्रीय अर्थ। सबसे पहले तो समझिए अल्पसंख्यक यानी कि आप एक वर्ड सुनते होंगे ना माइनॉरिटी, तो माइनॉरिटी होता क्या है, माइनॉरिटी लोग कौन होते हैं, अल्पसंख्यक लोग कौन होते हैं। तो वह समूह जो धर्म जाति की दृष्टि से संख्या में कम हो, जैसे सिख हो गए हमारे, मुस्लिम हो गए, जैन, पारसी, बौद्ध, ये सब माइनॉरिटीज़ के कैटेगरी में आते हैं। मैं इंडिया के संदर्भ में बात कर रहा हूँ, भारत के संदर्भ में, ठीक है। और बहुसंख्यक वर्ग के जनसांख्यिकीय प्रभुत्व के कारण धार्मिक अथवा सांस्कृतिक अल्पसंख्यकों को विशेष संरक्षण की आवश्यकता होती है, ठीक है। बहुसंख्यक में देखेंगे तो उनका कहीं ना कहीं दबदबा रहता है। एग्जाम्पल मैं आपको देता हूँ, मान लीजिए कि एक देश है, जैसे कि पाकिस्तान लेते हैं हम लोग यहाँ पर, ठीक है। तो पाकिस्तान में क्या है, आज़ादी के टाइम पे कुछ 20% के आसपास, 19-20% के आसपास हिंदू हुआ करते थे और लगभग अस्सी परसेंट मान लेते हैं मुस्लिम हुआ करते थे। अभी 2024 का डेटा ले लीजिए आप, ठीक है, 2024 में आपको 99% वहाँ पर मुस्लिम देखने को मिलेंगे, शिया और सुन्नी मुस्लिम, जाहिर सी बात है, और 1% से भी कम रह चुके हैं हमारे हिंदू वहाँ पर, ठीक है। तो ये क्या है, ये ये हुआ कि इन बहुसंख्यक लोगों ने अल्पसंख्यकों को या तो कन्वर्ट करवा दिया या फिर जो है कहीं ना कहीं उनको विस्थापित होना पड़ा, ठीक है। तो इसीलिए जो हमारे माइनॉरिटीज़ होते हैं यानी अल्पसंख्यक होते हैं, उनको यहाँ पर प्रोटेक्शन वगैरह की ज़रूरत पड़ती है। अच्छा, अल्पसंख्यक जो होते हैं उनकी कुछ समस्याएँ भी होती हैं, जैसे सामाजिक स्थिति में उनको दिक्कतें आती है, अलाभकारी स्थिति रहती है, उनकी समाज से कटे हुए रहते हैं, और भी कुछ बातें यहाँ पर बताई गई है, ये आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। ये एक्स्ट्रा बातें मैंने आपको बताई है। सेम यही क्वेश्चन इंग्लिश मीडियम में इस तरह से रहेगा, why should minorities be given constitutional protection. Answer आपको कुछ इस प्रकार से लिखते हुए चलना है बच्चों, ठीक है। बाकी आप यहाँ पर सारी चीज़ें लिखी हुई देख भी सकते हैं, ठीक है बच्चों। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर इकतीसवां क्वेश्चन कुछ इस तरह से है कि संस्कृतिकरण की अवधारणा किसने दी और संस्कृतिकरण का भारतीय समाज पर क्या प्रभाव पड़ा बताइए। तो संस्कृतिकरण की जो अवधारणा दी थी वो एम एन श्री, श्रीनिवास जी ने दी थी। ये याद रखिएगा, शॉर्ट क्वेश्चन में या एमसीक्यू वगैरह में भी आ सकता है, संस्कृतिकरण की अवधारणा किसने दी थी, ठीक है। तो एम एन श्रीनिवास जी ने दी थी। और निम्न जाति द्वारा अपनी स्थिति सुधारने का प्रयास, ठीक है, ये इसका प्रभाव पड़ा समाज पर। और भी कुछ बातें यहाँ पर लिखी गई है, ये आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, ठीक है। सेम यही क्वेश्चन इंग्लिश मीडियम में इस तरह से रहेगा, ये आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं और आंसर आपको कुछ इस प्रकार से लिखते हुए चलना है बच्चों। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर बत्तीसवां क्वेश्चन कि अन्य पिछड़ा वर्ग को परिभाषित करने के मानदंड क्या है, ठीक है। अन्य पिछड़ा वर्ग की बात कर रहा है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। इंग्लिश मीडियम में इस तरह से रहेगा, what are the criteria for defining OBC यानी अदर बैकवर्ड क्लास कर, ठीक है। तो देखिए अदर बैकवर्ड क्लास की बात करें, ओबीसी की बात करें तो आ, इनको परिभाषित यानी डिफाइन करने का जो माप मानदंड है वो इस तरह से है कि सामाजिक शैक्षिक रूप से पिछड़ी जातियों के वर्ग को अन्य पिछड़ा वर्ग कहा जाता है। इसमें सेवा करने वाली शिल्पी जातियों के लोग शामिल है, ठीक है। और इन वर्गों की प्रमुख विशेषता संस्कृति, शिक्षा और सामाजिक दृष्टि से इनका पिछड़ापन है। ये वर्ग न तो उच्च जाति में आते हैं और न ही निम्न जाति में आते हैं। जो ओबीसी वाले होते हैं ना, ना तो आपके ऊपर जाति के आते हैं, टॉप क्लास की जो जातियाँ होती हैं जैसे ब्राह्मण, राजपूत, ठीक है, ये सब, ना ही निचली जाति में आते हैं, ये कहीं ना कहीं बीच में स्टैंड करते हैं, ठीक है।
काका कालेलकर की अध्यक्षता में सबसे पहले पिछड़ा वर्ग आयोग का गठन किया गया था, याद रखिएगा इनका नाम, ठीक है। और आयोग ने अपनी रिपोर्ट उन्नीस सौ तिरपन में सरकार को सौंप दी थी, ठीक है। 1979 में, उन्नीस सौ उनासी में दूसरा पिछड़ा वर्ग आयोग बी पी मंडल आयोग गठित किया गया और आज अन्य पिछड़े वर्गों के नाम बीच भारी विषमता देखने को मिलती है। एक और तो ओबीसी का वह वर्ग है जो धनी किसान है, तो दूसरी ओर गरीब ही रेखा से नीचे जीवन यापन कर रहा दूसरा वर्ग है, जिन्हें आजकल क्रीमी लेयर यानी मलाईदार तबका व नॉन क्रीमी लेयर के नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पर बातें बताई गई है, आप देख सकते हैं। ओके बच्चों, सेम यही क्वेश्चन इंग्लिश मीडियम में इस तरह से रहेगा और आंसर आपको इस प्रकार से लिखते हुए चलना है, ये आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं बच्चों, ठीक है। चलिए परफेक्ट, अब हम लोग आ गए हैं सेक्शन डी के अंदर और यहाँ पर तैंतीसवां क्वेश्चन देखिए। तैंतीसवें क्वेश्चन को करने के लिए सिंपली आपको एक सारणी दे दिया है, एक टेबल दे दिया है। इस टेबल को स्टडी करना है, देन इसके बेसिस पर जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे उसका आंसर आपको देना है बच्चों, ठीक है। टेबल के अंदर सिंपल सा लिख दिया ऊपर में आपका कि भारत में गिरती हुई स्त्री पुरुष अनुपात 1901 से लेकर के 2011 तक का डेटा यहाँ पर दिया गया है। ये आप देख सकते हैं वर्ष यानी ईयर है, ठीक है। फिर आपका यहाँ पर स्त्री पुरुष अनुपात सभी आयु वर्गों में है, ठीक है। फिर इस तरह से करके यहाँ पर दिया गया है। ओके, एंड टिप्पणी में बोला गया है कि सभी पुरुष अनुपात को प्रति हजार पुरुषों के पीछे स्त्रियों की संख्या के रूप में परिभाषित किया जाता है, ठीक है। स्रोत है आपका 2011 के जनगणना के आधार पर। ओके बच्चों, चलिए अब यहाँ पर क्वेश्चन है कि जो लिंग अनुपात है उसमें गिरावट के कारण बताइए, ठीक है। तो लिंग अनुपात जो है जिसमें ये देखा गया है मेनली जो महिलाओं का लिंग अनुपात है यानी कि फीमेल जो है उनका लिंग अनुपात वो कम होता जा रहा है। इसके कारण है कि जो लोग हैं भारत के अंदर वो पुत्र को ज़्यादा वरीयता देंगे, देते हैं कि हमारा बेटा होगा, हमें अच्छा खासा घर में रखेगा, ठीक है, इस तरह से मतलब मेल को ज़्यादा वरीयता दे, देते हैं आज के टाइम पे भी। हमारा जो समाज है वो पुरुष प्रधान है, ठीक है। नीचे बातें बताई गई हैं कि एक बेटी की परवरिश का मतलब है फिजूल खर्ची निवेश, इसलिए भी हमें लिंग अनुपात में गिरावट देखने को मिला है कि लोग सोचते हैं कि एक बेटी की परवरिश करेंगे फिर बड़ी होगी शादी कर देंगे वो दूसरे के घर चली जाएगी तो क्या फ़ायदा परवरिश करके। तो इसलिए भी कहीं ना कहीं हमारे इस समाज के इस मानसिकता की वजह से भी लिंग अनुपात में हमें गिरावट देखने को मिली है, दहेज के चक्कर में भी, है कि नहीं। चलिए सेम यही क्वेश्चन इंग्लिश मीडियम में इस तरह से रहेगा, explain reasons for declining sex ratio and answer आपको कुछ इस प्रकार से लिखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आपकी राय में बालिकाओं के प्रति इस पूर्वाग्रह से निपटने के लिए क्या कदम उठाए जाने चाहिए? In your opinion what steps should be taken to deal with this bias जैसे कि अगेंस्ट गर्ल चिल्ड्रन, ठीक है। तो उनको शिक्षित करना चाहिए, भ्रूण हत्या की रोकथाम करनी चाहिए और कन्या भ्रूण हत्या की रो, ये रोकथाम हमें करनी चाहिए, ठीक है। इंग्लिश मीडियम में यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है बच्चों। चलिए।
अब यहाँ पर देखिए चौंतीसवां क्वेश्चन हमारा वापस से वही आ गया कि राष्ट्र को परिभाषित करना कठिन क्यों है वो बताइए। तो मैंने आपको पहले भी एक्सप्लेन किया, बाकी आप यहाँ पर चीज़ें देख सकते हैं, ठीक है बच्चों। एंड इंग्लिश मीडियम में इसी तरह से रहेगा, why is it difficult to define a nation, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, काफ़ी आसान लेकिन इंपॉर्टेंट थॉट बेस्ड पे है और थोड़ा सा आपको अपना बुक का जो जो आपने पढ़ा है, जो बुक का डेटा है वो यूज़ करना पड़ेगा कि आज आदिवासियों के सामने प्रमुख चिंताएँ क्या है, ठीक है। तो देखिए आज जो है आदिवासियों के सामने प्रमुख चिंताएँ जो कि इस प्रकार से है, पहला, स्वतंत्रता के बाद की स्थिति की बात करें तो उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत की आज़ादी से आदिवासियों का जीवन आसान हो जाना चाहिए था, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। जब हमें आज़ादी मिली तो ऐसा लगा कि जो आदिवासी लोग हैं उनका जीवन आसान हो जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ बच्चों। वनों पर सरकार का एकाधिकार हमें देखने को मिला, यानी कि सबसे पहले वनों पर सरकार का एकाधिकार जारी रहा, इसके बावजूद जंगलों का शोषण और तेज़ी से होता, ठीक है। सरकार का कंट्रोल तो रहा वनों के ऊपर, लेकिन जंगलों का शोषण जो होता रहा, यानी जंगलों की कटाई, जंगलों को बर्बाद करना, वो और तेज़ी से होने लगा, जिससे कि आदिवासी लोगों को और दिक्कतें आने लग गई, ठीक है। कुछ और बेसिक बातें यहाँ पर बताई गई है, ये आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, ठीक है। खास करके यहाँ पर झारखंड के संदर्भ में बताया गया है बातें, आप देख सकते हैं नौवें पॉइंट में कि राज्य का दर्जा प्राप्त करना, स्वतंत्रता के बाद के भारत में आदिवासी आंदोलन की सबसे महत्वपूर्ण उपलब्धियों में से है झारखंड और छत्तीसगढ़ के लिए राज्य का दर्जा प्राप्त करना शामिल है, जो मूल रूप से क्रमशः बिहार और मध्य प्रदेश का हिस्सा हुआ करता है, ठीक है। जो झारखंड राज्य है आपका, वहाँ पर मोस्टली आदिवासी रहते थे, ठीक है। इसीलिए वो वहाँ के लोग जो है वो डिमांड करते रहते थे कि हमें एक अलग राज्य का दर्जा देना चाहिए। और सन 2000 के अंदर दो राज्य बने हमारे यहाँ पर, ठीक है। एक तो छत्तीसगढ़ बना था, वो मध्य प्रदेश से अलग होकर के, एक झारखंड बना था बिहार से अलग होकर। और झारखंड के बारे में एक फैक्ट बताता हूँ आपको, अपने खुद को लेकर के मैं बता रहा हूँ कि जो मेरा बचपन है वो झारखंड में गुजरा है। लगभग मैं 10 से 11 साल, 10 साल लगा लीजिए, 10 साल अपने बचपन में, मतलब स्टार्टिंग जब से मैं जन्म लिया और 10 साल का जब तक मैं हुआ तब तक मैं झारखंड में रहा और वहाँ का कल्चर वगैरह, वहाँ की बोली चाली लगभग सब आता है मुझे, ठीक है। मैंने वहाँ पर आदिवासी वगैरह को सबको देखा है, मतलब काफ़ी क्लोज़ली ऑब्जर्व किया है चीज़ों। और अभी भी जब जाता हूँ वहाँ पर, खैर अभी तो बहुत लंबे समय से नहीं गया, लेकिन जब जाऊँगा तो उन चीज़ से मिलकर वगैरह आऊँगा, ठीक है। और हो सके तो व्लॉग वगैरह भी बनाऊँगा तो चैनल पे भी अपलोड, ठीक है। आप आगे भविष्य में जुड़े रहेंगे तो इस चीज़ को भी आप देख पाएंगे। खैर भावनाओं में बह गया, आगे चलते हैं। चलिए सेम यही क्वेश्चन इंग्लिश मीडियम में इस तरह से रहेगा, what are the major concerns facing the tribes, जो है सो कि ट्राइबल्स टुडे करके, ठीक है। और आंसर आपका इस प्रकार से ही आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं बच्चों, ठीक है। चलिए परफेक्ट।
तो यहाँ पर हमारा sociology का सैंपल पेपर नंबर जो वन था ये समाप्त होता है बच्चों। आशा करता हूँ कि आपको पसंद आया। बस बच्चों यही था आज का ये वीडियो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा। जितना ज़्यादा वीडियो को आप लाइक करते हैं उतना ज़्यादा हमारा मोटिवेशन बढ़ता है और वीडियोस को बनाने के लिए। चैनल पर अगर आप नए आ गए हैं, Vidyalay Study Point को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। इसी तरह की वीडियोस हम आपके लिए लेकर के आते रहते हैं। जैसे ही आप चैनल को सब्सक्राइब करेंगे बगल में आपको बेल का घंटी घंटा कुछ भी कह सकते हो उसका आइकन देखने को मिलेगा, उसको प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा, जिससे कि जो भी हम नया वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके फ़ोन पर आ जाया करे और आपकी जो तैयारी है एग्जाम्स के लिए वो और भी बेहतर से बेहतर तरीके से हो सके। आज की इस वीडियो के लिए इतना ही, मिलता हूँ आपसे अगली और एक्साइटिंग वीडियो में। तब तक के लिए खुश रहिए, खुश रखिए सभी को। जय हिंद, वंदे मातरम।